में जल संवर्धन अभियान तेजी से चल रहा है और इसमें मंत्री Rakesh Singh जोर शोर से काम कर रहे हैं। तो वहीं मानसून से पहले एमपी में सड़कों को लेकर कैसी तैयारी है, इन सभी मुद्दों पर पीडब्ल्यूडी मंत्री Rakesh Singh से बात की हमारे मध्य प्रदेश न्यूज एडिटर सुधीर दीक्षित ने।
मध्य प्रदेश में जल गंगा संवर्धन अभियान चल रहा है और जोरों शोरों से ये अभियान चल रहा है और इसी अभियान के एक ऐसे सारथी है जो लंबे समय से जल स्रोतों को लेकर काम कर रहे हैं। जबलपुर के पूर्व सांसद और मध्य प्रदेश के पीडब्ल्यूडी मंत्री Rakesh Singh जी हमारे साथ हैं। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
नमस्कार।
हमने अभी बात की थी जल संरक्षण को लेकर जो योजनाएं चल रही हैं, बहुत लंबे समय से आप इस पर काम कर रहे हैं, कैसे यात्रा ये शुरू हुई?
ये ठीक है कि मैं काफ़ी अरसे से, लगभग 2009 से पानी को लेकर, पानी के संरक्षण को लेकर अपनी तरफ से छोटे मोटे प्रयास करता रहता हूँ। <clears throat> इसकी शुरुआत हुई थी आ, मेरा जो ननिहाल है बुंदेलखंड का है, मेरी मौसी का गांव भी है, रहली के पास एक पाटई गांव है। बचपन में हम लोग जाते थे तो वहाँ एक पनिया कुआं कहते थे, वो कुआं पूरा गांव उससे पानी लिया करता था और नहाते भी वहीं थे, उसका पानी बड़ा मीठा था। बहुत लंबे समय के बाद मैं सांसद जब बन गया और उसके बाद एक बार मेरा उस गांव में जाना हुआ लगभग 2007 या 8 में। तो मैं जब गांव पर गया, घर के सामने पहुंचा, बाखर है, तो वहां सामने मैंने एक हैंडपंप देखा। तो मैंने पूछा ये घर के सामने हैंडपंप? तो जो मेरे कज़न थे, मौसी के लड़के थे, उन्होंने बड़े गर्व से बताया कि हमारे गांव में 35 हैंडपंप हैं। जैसे ही उन्होंने कहा कि 35 हैंडपंप हैं, मुझे फौरन लगा कि पनिया कुआं का क्या हुआ। तो मैंने पूछा कि पनिया कुआं, तो उन्होंने तत्काल बिना देर किए कहा कि वो तो सूख गया, बुंदेलखंडी में कहा वो तो सूख गया। मुझे बेहद आश्चर्य इस बात का हुआ कि जब वो ये कह रहे थे या गांव के लोग जो सारे मुझसे मिलने आए थे वो खड़े थे, उनमें से किसी के भी चेहरे पर पनिया कुएं के सूखने को लेकर कोई चिंता नहीं थी।
जबकि पूरे गांव को एक समय वो पानी मुहैया कराता था।
मुझे लगता है शायद सौ साल से वो पानी पूरे गांव को दे रहा होगा वो। और मुझे फिर मेरा बाकी किसी चीज़ों में बहुत मन नहीं लगा और मुझे लगा कि इतनी बड़ी बात है ये और लोगों को फर्क नहीं पड़ रहा है, कुछ इस पर करना चाहिए। और फिर उसके बाद लौट कर आकर मैंने एक योजना बनाई, जल रक्षा यात्रा करके एक कार्यक्रम तय किया और मैंने अपने संसदीय क्षेत्र में 19 दिन का वो कार्यक्रम बनाया। वो कार्यक्रम तेज जब गर्म गर्मी थी, यानी नौ तपा का समय था, उस समय पे दोपहर 11-12 बजे माँ नर्मदा जी का एक पवित्र जल एक कलश में लेके एक रथ बनाया था, उसमें लेकर हम रोज चला करते थे और अलग अलग स्थानों पे हर दिन 18 किलोमीटर से 25 किलोमीटर के बीच की यात्रा तय करते थे। जहां समापन होता था वहां किसी पुराने सरोवर में, किसी पुराने कुएं में, किसी पुरानी बावड़ी में जिसका उपयोग बंद हो गया है, पूरा गांव इकट्ठा होता था और हम उस सरोवर में उस माँ नर्मदा जी के जल को अर्पित करके ये कहते थे कि अब ये पवित्र हो गया है, इसलिए अब इसके जीर्णोद्धार का काम हम सबको करना चाहिए। ऐसी 19 दिन की हमने वो यात्रा की थी। समापन उसका था जबलपुर में, शहर में, ग्वारी घाट यानी माँ नर्मदा जी के तट से लेकर और हनुमान ताल तक लगभग 18 किलोमीटर की यात्रा थी। आप आश्चर्य करेंगे, इतनी भीषण गर्मी में नौ तपा के समय पानी जैसे विषय पे जबलपुर की सड़कों पर लगभग 20,000 लोग उस यात्रा में चल रहे थे।
हमने अभी जल की बात की, चूंकि मानसून आने वाला है, थोड़ी सी सड़कों की बात भी कर लेते हैं। पीडब्ल्यूडी मंत्री के तौर पर बड़ी जिम्मेदारी आपके पास है। सड़कों के मेंटेनेंस को लेकर आ, क्या योजना या सरकार क्या प्लानिंग कर रही है, खासतौर पर बारिश के मौसम से पहले?
हाँ, बारिश के पहले चूंकि आचार संहिता थी तो इसलिए कुछ बड़ी पहल तो नहीं हो सकती थी, लेकिन फिर भी आ, मैंने अपने स्तर पर माननीय मुख्यमंत्री जी से चर्चा के उपरांत निर्देश जारी किए थे कि जो जो भी प्रारंभिक तैयारियां हैं वो सारी की सारी हमको करना चाहिए। और अभी हम लोगों ने तय किया, एक ऐप लगभग लगभग तैयार हो चुका है, पॉट होल रिपेयरिंग ऐप के नाम से वो ऐप है, जिसमें जहाँ भी कहीं सड़क पर किसी को कोई गड्ढा दिखेगा पीडब्ल्यूडी की सड़क पर, वो उसको जियो टैग फोटो के साथ में उस ऐप में डाल देगा और उसके बाद संबंधित अधिकारी उस फोटो को देखने के बाद उस स्थान पर उस गड्ढे को रिपेयर करके फिर उसकी फोटो वापस डालेगा। तो एक तरीके से जिम्मेदारी भी बढ़ेगी, जनता और विभाग के बीच में समन्वय बढ़ेगा। और मैंने तय किया, इस विभाग की जो टैगलाइन तय की है वो है लोक निर्माण से लोक कल्याण, और उसी दिशा में विभाग आगे बढ़े। सड़कों को लेकर बहुत सारी योजनाएं हैं, माननीय मुख्यमंत्री जी समय समय पर मॉनिटरिंग भी करते हैं और उसके लिए पर्याप्त सहयोग भी देते हैं।